हेलो दोस्तों, विलकम टो इनल टेक और विलकम टो इनी वीडियो दोस्तों आज इस वीडियो के अंदर में बात करूंगा आईफोन के अंदर कुछ बैटरी सेविंग टिप्स और टिक्स जिसको आप अगर फॉलो करेंगे तो आपका डे टो डे लाइफ में जो आईफोन का बैटरी उसेज है, वो और बढ़ जाएगा और आप अपना आईफोन को लॉंग टाइम के लिए यूज कर पाएंगे तो मेरा नमें इम्रान, आईए आज की वीडियो को शुरू करते हैं तो दोस्तों सबसे पहले बात करूंगा कि आप अपना आईफोन के अंदर अगर कोई भी वीजिट उस करते हैं तो उस वीजिट को आप डिशेबल कर दिजिए या भी डिलीट कर दिजिए क्योंकि आप अगर third party कोई भी widget आपके iPhone के अंदर यूज़ करेंगे तो वो बहुत भी battery consume करता है और आपका iPhone के अंदर बैटरी को drain करता रहता है तो आपका जो पूरा दिन iPhone चलता है वो पूरा दिन नहीं चलेगा तो दोस्तों आप third party widget को अपना iPhone के अंदर से हटा दीजिए या फिर delete कर दीजिए तो इसमें क्या होगा कि आपका end of the day आपका battery life बच जाएगा और आप अपने iPhone को long time के लिए use कर पाएंगे तो दोस्तों हमारा next tip यह है कि आपका अगर iPhone iOS 15 में updated है और iOS 15 का अंदर आपको camera के अंदर एक new feature देखने खने को मिलता है Live Text का feature तो दोस्तों आप अगर camera को open करते हैं तो आपको यहां पे एक icon आइक का इस आईकन को आइकन आपको देखने को मिलता है और camera के अंदर आपको setting देखने को मिलता है show detected text आपको इसको बस disable कर देना है और disable कर देने के बाद आपका जो live text का feature है ये camera से disable हो जाएगा जैसे के आप देख सकते हैं कि यहाँ पर live text का feature और नहीं काम कर रहा है तो दोस्तों ये जो live text का feature है इसको आप disable करके आपना iPhone के अंदर जो iOS 15 में updated है उसका जो battery life है उसको long lasting कर सकते हैं तो दोस्तों next हमारा जो battery saving tip है इसको आपका डिसेवेल कर देंगे तो आपका बहुत जादा बैटरी बच जाएगा और दिन के end में आपका iPhone के अंदर बहुत जादा battery charge remaining रहेगा तो दोस्तों ये जो setting है इसको setting को disable करने के लिए आपको setting के अंदर जाना है और setting के अंदर जाने के बाद आपको privacy के अंदर जाना है उसके बाद location services के अंदर जाना है तो ये significant location करता है कि आप जहां पर जाते हैं उसका एक record रखते हैं जैसे कि आप morning में एक जगा पर हो और दोपेर को आप दूसरी जगा जा चुके हैं तो वो जो location है वो location का data को ये save करके रखता है जैसे कि आप देख सकते हैं कि मेरा 18 location data saved है तो दूसर्थि इसको आप अगर disable करदेंगे तो इसमें जो GPS का काम होता है location services का काम होता है वो आपका बंद रहेगा तो इसके अंदर आपका बहुत जादा battery save होगा और दूसर्थि ये significant location का feature है इसको आप अगर disable करदेंगे तो इसमें आपको एक loss होता है इसमें क्या होता है कि आपका optimized battery charging है वह आपका disabled हो जाता है तो आप अगर optimized battery charging को आप enable करके रखते हैं तो आपको significant location को enable करके ही राकنا होगा नहीं तो वह optimized battery charging काम नहीं करेगा दोस्तों next हमारा बैटरी सेविंग टीप है वो आपका Privacy के अंदर या आपको देखने को मिलता है तो दोस्तों setting के अंदर Privacy के अंदर चले जाई है और जाने के बाद Location Services के अंदर चले जाई है तो दोस्तों आप यहां पर देख सकते हैं कि यहां पर बहुत सारा एप है आपका जो लोकेशन को यूज करता है तो दोस्तों आप यहां पर देख सकते हैं कि यहां पर कैमेरा, कैलेंडर, एप स्टोर, गूगल होम, मैप सारा यहां पर एप्लिकेशन जो है जो location use करता है यहाँ पर आपको show होगा तो दॉस्ट आप देख सकते हैं कि यहाँ पर location use का method है वो आपको change करके रखना है आपको always use पर नहीं रखना है जैसे कि आप देख सकते हैं कि यहाँ पर calendar application के अंदर जाता हूं तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि while using the app नेवर पर कर दीजिए आपको अगर वो location service उस app के लिए नहीं चाहिए तो उसके लिए आप never कर दीजिए जैसे कि मेरा camera application के अंदर यहाँ पर नेवर किया हुआ है तो दोस्तों आपको यहाँ पर देखना है कि आपको कौन सी application के अंदर आपको location services कैसा देना है तो दोस्तों यह सारा setting को आप अगर एक बार change कर देंगे तो आपका location services है वो location services limited हो जाएगा जब भी कोई app open होगा तो उसी वाक्त वो location services को use करेगा दूसरा time पर वो location services को use नहीं कर पाएगा तो दोस्तों आप यह जो list है इस list में आप जाके आप देख लीजिए आपका कौन सा application never pay कौन सा application when shared है कौन सा application while using है तो दोस्तों इसको आपको ज़रू से change कर लेना है तो दोस्तों next हमारा बैटरी सेविंग टीप है वो भी आपको privacy का अंदर देखने को मिलता है आपको इसको एनेबिल करने की कोई ज़रूत नहीं है क्योंकि इंडिया के अंदर आपको एपल पर यूज़ करने का option देखने को नहीं मिलता है compass calibration के अंदर आप disable करके रखिए तो दोस्तों आप यहां पर screenshot ले सकते हैं आपको कौन-कौन सी application को on करके रखना है कौन-कौन सी application को disable करके रखना है वो आप यहां पर देखके आप disable कर सकते हैं दोस्तों next हमारा बैटरी सेविंग टीप है उसके लिए आपको focus mode को use करते रहना चाहिए जैसे कि आप अगर focus mode को use करेंगे तो focus mode का अंदर आपको बहुत सारा option देखने को मिलता है तो setting का अंदर आप जाके focus के अंदर चलीए और जैसे कि walk मेरा focus mode है इसका आप चलीए तो focus mode के पहले मैं दिखा देता हूँ कि मेरा यहां पर homepage है यहां पर 3 तो focus mode का अंदर आप जाके यहां पर home screen को setup कर सकते हैं जासे कि आप को custom pages का option देखने को मिलता है यह जो custom page है आप इसको enable कर सकते हैं और आप यहाँ पे दो page दे सकते हैं जैसे कि मैं दो page दे के यहाँ पे done करता हूँ तो आप देख सकते हैं कि यहाँ फोकस mode मैंने on नहीं किया था तो इसको work को on कर देते हैं और आप देख सकते हैं कि यहां पर दो ही पेज होगा तो अगर focus mode को enable करके रखेंगे तो आपको background app limitation का option देखने को मिल जाता है background जो home screen है home screen का अंदर आपको custom page option देखने को मिलता है allowed notification का अंदर आपको notification का app चूज करने का option देखने को मिल जाता है जैसे कि मेरा work profile है तो work profile का अंदर मैं कोई भी application को notification allow नहीं करके रखा हूँ आप चाहे तो आप कोई भी application को यहां पर allow कर सकते हैं तो यह करने से क्या होगा कि आपका कोई भी application आप अगर add करेंगे तो सिर्फ उसी application का notification आएगा और दूसरा आपका notification आपको disturb नहीं करेगा तो दूस्तों आप अगर focus mode को use करते हैं different different option आपको इसका अंदर देखने को मिल जाता है यह सरा option को आप अगर utilize करके use करेंगे तो आपका जो battery life है वो battery life और बढ़ जाएगा और long time के लिए आपका iPhone का battery चलेगा दूसरा हमारा next जो battery saving tip है उसका आप अगर disable कर देंगे तो आपका बहुत ज़्यादा battery save होगा और दिन के end में आपका battery बचा हुआ रहेगा तो दूसरा आपको Siri and search के option के अंदर जाना है setting में जाके Siri and search के अंदर जाना है और यहां पर हे Siri जो word है इसको आपको disable कर देना है और उसके बाद यहां पर allow Siri when locked इसको भी आपको disable कर देना है तो दूसरा यह दोनों option को आपका disable कर देंगे तो क्या होगा कि आपका जो iPhone है वो हे Siri word को detect नहीं करेगा जैसे कि आप Hey Siri बोलके Siri को wake up करते है तो वो disable हो जाएगा आप अगर side key को long press करेंगे तो ही आपका Siri enable होगा और यह दोनों option को आप अगर enable करके रखते हैं तो यह Siri word को find करता रहता है हर वाक्त आपका microphone Hey Siri word को find करता रहता है तो इसके वाज़े से क्या होगा कि आपका हरवक्त mic on रहेगा और उसके वाज़े से आपका बहुत ज्यादा battery consume होता है तो आप Hey Siri word को यहां से disable कर देजिए और when locked इसको भी आप disable करके रखिए आपका Siri को open करना है तो side key को long press कर यह आपका Siri open हो जाएगा और Siri का जो भी काम है आप side key से enable करके आप Siri से कर सकते हैं दोस्तों next हमारा जो tip है वो आपका battery बहुत ज्यादा save करेगा आप इसके लिए क्या कीजिए कि आप इसके लिए iPhone का अंदर जो low power mode है उस low power mode को use कीजिए तो दोस्तों आप setting में जाके control center के अंदर जाके आप low power mode जो है इसको आपको enable कर देना होगा आपको low power mode को उपर लेके आना होगा तो आपको quick setting के अंदर low power mode का setting देखने को मिल जाएगा तो दोस्तों यह आप low power mode को आप अगर enable करेंगे तो आपका battery बहुत जादा long lasting हो जाएगा आपका जो background task है वो low power mode के अंदर disable हो जाता है आपका mail fetching हो गया आपका email id refresh हो गया आपका iCloud refresh हो गया जो भी आपका background task है वो disable हो जाता है तो उसके बाज़ से क्या होता है कि आपका battery बहुत ज्यादा बच जाता है तो आपको दिन के end में बहुत ज्यादा battery backup देखने को मिल जाएगा दोस्तों next हमारा जो battery saving tip है उसके लिए आपको sound recognition का option है उसको आपको disable कर देना होगा और उसके बाद आपको नीचे scroll down करके sound recognition के अंदर आना है और यह जो sound recognition आप देख सकते हैं कि मेरा disable किया हुआ है तो आप भी sound recognition को disable कर दीजिए तो दोस्तों यह sound recognition है इसको आपका disable करेंगे तो आपका क्या होगा यह हर वक्त आपका mic को on करके रखता है तो आपका mic off रहेगा तो इसके अंदर battery save बहुत जादा होगा आपका screen time को enable किये हैं तो आप इसको disable कर दीजिए मेरे लिए screen time जरूरी है क्योंकि मेरा monitor होता रहता है यहां पर तो आप अगर screen time को enable कर देंगे तो इसका अंदर क्या होता है कि आपका screen जब तक on रहता है कौन-कौन से application कितना time के लिए आपका screen on करके रखता है यह सारा आपको इस कर सकते हैं तो आप अगर screen time को disable करना चाहते हैं तो आप यहां पर नीचे से screen time को disable कर सकते हैं तो आपका iPhone के अंदर बहुत ज्यादा battery backup देखने को मिलेगा दोस्तो नेक्स्ट हमारा जो battery saving tip है वह iCloud के regarding है तो आप अगर iCloud backup को enable करके रखे हैं तो आपको उसके अंदर आपको cellular data को off करके रखना चाहिए तो आप देख सकते हैं कि यहां पे मेरा iCloud backup जो है यह off है तो आपको यहां पर क्या करना है कि आपका अगर iCloud backup iPhone के अंदर आप on करके रखे हैं तो आपको उसको mobile data में नहीं रखना है आपको उसको हमेशा Wi-Fi के उपर रखना चाहिए क्योंकि आप आपका उसके अंदर क्या होता है कि mobile data भी जाता है आपका battery life भी जाता है तो अगर उस backup को Wi-Fi के जरी कर देंगे तो उसके अंदर आपका battery भी सेव होता है और उसके अंदर आपका mobile data भी वशता है तो यह तो आप iCloud को off करके रखिए या फिर इसको only Wi-Fi पर करके रखिए तो direct sunlight के अंदर आपको iPhone को नहीं राखना है आपका iPhone और आपका जो iPhone हीट होता है आप अगर gaming करते है तो उसके वाज़े से आपका iPhone हीट होता है आपका गेम खेलने के बहुत ज़्यादा सौक है तो आपका iPhone गेमिंग के वाक्त हीट होता है तो उसके लिए आप एक particular cooler यूज अंदर आपको बहुत ज़्यादा इंपेक्ट परता है तो हीट आपका iPhone के लिए बहुत ज़्यादा खत्रा है तो आपका iPhone हीट ना हो पाए उसको आपको ध्यान में रखना है दोस्तों नेक्स्ट हमारा बैटरी सेविंग टीप है उसके लिए आपका जो iPhone का अंदर रेज़ बैटरी कंजिम करता है तो इसके लिए आपको जो रेज़ टू एक फीचर है उसका आपको डिसेबल करके रखना चाहिए तो इसको डिसेबल करने के लिए आपको सेटिंग का अंदर जाके डिस्प्ले अन ब्राइटनेस के अंदर जाना है और उसके अंदर जाके आपको रे receiving tip है उसके लिए आपको जो apple का advertising का option है उसको आपको disable कर देना है तो उसके लिए आपको setting का अंदर जाना है setting का अंदर जाने के बाद आपको privacy का अंदर जाना है और नीचे scroll down करके आपको apple advertising का option दिखने को मिले गए यहाँ पे तो इसके अंदर जाके आपको इसको डिसेबल कर देना है तो अगर इसको डिसेबल कर देंगे तो आपका जो iCloud server है आपका जो Apple server है वो आपको detect नहीं कर पाएगा ट्रैक नहीं कर पाएगा तो इसके बज़े से क्या होगा कि आपका जो battery life है वो battery life और बढ़ जाएगा और उसके बाद back आके आपको यहाँ पे analytics और improvements में जाके इसको भी आपको disable कर देना है share iPhone analytics इसको भी आपको disable कर देना है तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि मेरा enable किया हुआ है नहीं है तो आपको अगर यह enable किया हुआ है तो आपको इसको disable कर देना है इसको disable कर देने के बाद आपका बहुत जादा battery बंचेगा नेक्स्ट हमारा बैटरी सेविंग का tip है वह आपको mail section का अंदर देखने को मिलता है तो आप setting का अंदर जाके mail के अंदर चले जाए और उसके बाद accounts के अंदर चले जाए और account section का अंदर जाने के बाद आपको यहाँ पे setting देखने को मिलता है फेच new data तो इसको आपको tap करना है और tap करने के बाद आपको यहाँ पे iCloud Gmail आपका mail ID है वह उसके अंदर जाके आपको यहाँ पे फेच पे कर देना है इसको आपको पूस्ट पे नहीं राकना है या तो आप फेच पे करिए या तो आप मैनुल पे करके रखिए तो आप अगर यहाँ पे पूस्ट पे कर देंगे तो पूस्ट के अंदर क्या होगा कि यह जो iCloud का आपका जो setting है और Gmail का जो setting है जब भी mail इसको फेच पे कर देने के बाद क्या होगा कि इसके अंदर आप timing सेट कर सकते हैं नीचे आप देख सकते हैं कि every 30 minutes, every 15 minutes, manually, hourly आपको option देखने को मिलता है, automatic का भी option देखने को मिलता है तो आपका 30 minutes पे कर देंगे तो आपका जो mail फेच होगा वो 30 minutes के gap gap के अंदर होगा तो इसके अंदर mobile data भी बचेगा और आपका battery भी बचेगा दोस्तों next हमारे जो battery saving tip है उसके लिए आपका जो phone के अंदर photos application होता है तो photos application के अंदर क्या होता है कि आपका mobile data के अंदर आपका जो iCloud का backup है वो backup होता रहता है तो दोस्तों आपका अगर mobile data में upload को disable करना है तो आपको photos application के setting के अंदर चले जाना है और setting के अंदर जाने के बाद आपको यहां पर mobile data का option देखने को मिलेगा और tap करने के बाद mobile data या भी cellular data आपको पास कोई भी लिखा हुआ आ सकता है तो इसको आप disable कर देजिए disable कर देने के बाद क्या होगा कि आपका जो iCloud backup है आपका जो photos का backup ह नहीं होगा तो इसके अंदर आपका जो mobile data है वो भी बचेगा और आपका battery भी इसके अंदर बहुत ज्यादा सेव होगा दोस्तों next हमारा जो battery saving का टीफ है वो आपका safari browser के अंदर देखने को मिलता है तो इसके लिए आपको setting का अंदर जाके safari browser के अंदर चले जाना है safari browser क setting का अंदर जाना है तो इसके अंदर आपको preload top hit यह जो option है इसको आपको disable कर देना है तो यह कैसे काम करता है जैसे कि आप मान लीजी कि आप अगर कोई भी website का अंदर है और उसके अंदर आपको multiple pages देखने को मिलता है एक दो तीन चार करके नीचे जो timing आता है line आता है उसक पेज को यह preload कर लेता है मतलब उस पेज को यह open कर लेता है आप अगर उसके अंदर tap करेंगे तो तुरांत वह page खुल जाएगा तो आपको अगर इसको disable कर सकते हैं या फिर enable रख सकते हैं तो इसको आपको अगर डिसेबल कर देंगे तो आपका अगर front page में काम हो जाएगा तो यह दूसरा page reload करके कोई फाइदा नहीं है आपको तो इसको आप disable कर दीजेए तो नेक्स हमारा जो battery saving tip है उसके लिए आपको general का अंदर जाना है setting का अंदर जाके और general का अंदर जाने के बाद आपको background app refresh यह जो option है इसके अंदर जाके आपको देखना होगा बहुत सारा apps आपको इसके अंदर देखने को मिलेगा जो भी app को आप चाहते हैं कि यह background में refresh ना हो वह app को आप disable कर दीजिए जैसे कि Amazon को मैं नहीं चाहता हूं को यह background में refresh हो तो इसको मैं off कर दूँगा तो आपको अगर लागे कि कि किसी application को आपको enable कर कर रखना है और किसी application को disable कर कर तो आप वो अपनी मर्जिस से कर सकते हैं तो आप अगर यह background app refresh से यह आप अगर disable कर देंगे तो इसका अंदर आपका बहुत ज़्यादा बैटरी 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 बहुत ज़्यादा remaining रहेगा तो यही था कुछ iPhone के अंदर बैटरी सेविंग का tips and tricks iOS 15 के अंदर तो वीडिय जाए जब भी मैं वीडियो अपलोड करों तो फिलाल इस वीडियो में नहीं मिलते कुछ और इंटरेस्टिंग वीडियो के अंदर तो तब तक के लिए बाई बाई